ओम नमः सिद्धेभ्यः। नमो अरिहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो अध्यायाणं नमो लोये सौवसाहुडं मोक्षमार्गस्य नेतारं वेत्तारं कर्मभूभृतां ज्ञातारं विश्वतत्त्वानां वंदे तद्गुणलब्धये। तत्वार्थ सूत्र में अपनी चर्चा चल रही है और वो चर्चा क्रमशः आगे बढ़ते हुए यहाँ तक आई है कि द्रव्यों की संख्या कितनी कितनी है। देखिए, अभी जो पांचवा अध्याय है ना, इस पांचवें अध्याय में सूचना परक बातों की मुख्यता ज्यादा है। सूचना परक समझ रहे हैं ना कि ये इतने होते हैं, ये ऐसे होते हैं, ये वैसे होते हैं। तो आ, वो जो चर्चा ज़्यादा है उसमें इसीलिए अपन इन सब चीज़ों को थोड़ा गतिपूर्वक लेने का प्रयास करेंगे, जिससे हमें आ, इनकी मर्म को भी ख्याल में आए और अपना जो जल्दी ये विषय पूरा हो तो फिर कोई दूसरा विषय भी अपन उसमें विचार कर सकते हैं, बराबर। क्योंकि सुबह का स्वाध्याय चालू हो गया है, सुबह के स्वाध्याय में भी वहाँ पे तत्वार्थ सूत्र है, तो इसको थोड़ा सा अपन जल्दी करने की कोशिश करेंगे, जिससे क्या हो कि अगर कोई नया विषय जैसे ज्ञान गोष्ठी या अन्य कोई विषय लेने का विचार हो तो उसमें ज़्यादा अच्छा रहे, ठीक है ना। देखिए कल हमने चर्चा में ये सब लिया था, पूर्व क्रियाएं क्या क्या होती हैं। अब एक इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर आती है कि द्रव्यों की संख्या कितनी कितनी है, बराबर। द्रव्यों की संख्या, देखो द्रव्यों की संख्या मतलब क्या तात्पर्य होता है। द्रव्यों की जैसे तो अपन पढ़ के आए हैं, बहुत पहले से ही पढ़ के आ रहे हैं कि द्रव्य जाति की अपेक्षा होते हैं छह और संख्या की अपेक्षा होते हैं अनंत, ठीक है। क्या शब्द बोला है? जाति की अपेक्षा होते हैं छह और संख्या की अपेक्षा होते हैं अनंत। मतलब क्या कि अगर गिनोगे तो जातियां निकलेंगी छह, जीव नाम की जाति, पुद्गल, धर्म, अधर्म, आकाश, काल, ऐसी छह जातियां। लेकिन संख्या में कितने कितने हैं, बराबर। तो संख्या में सबकी अलग अलग संख्या है। देखला तरीके बोलते हैं तो जीव है अनंत, पुद्गल द्रव्य है अनंतानंत, धर्म अधर्म आकाश है एक एक, और काल है असंख्यात। लेकिन असंख्यात भी कौन सा वाला असंख्यात, उसके मामले में शब्द बोला गया है लोक प्रमाण असंख्यात।
कौन सा असंख्यात है? लोक प्रमाण असंख्यात। लोक प्रमाण असंख्यात का मतलब आगे की स्लाइड में आपको बताया जाएगा कि लोक प्रमाण असंख्यात का मतलब क्या है। कि लोकाकाश है ना, लोकाकाश, उस लोकाकाश में असंख्यातों प्रदेश हैं और एक एक प्रदेश पर एक एक कालाणु अवस्थित है और इस एंगल से उस काल की संख्या जितने लोक के प्रदेश हैं उतनी होगी, तो कुल मिला के काल की संख्या कितनी होगी? लोक प्रमाण असंख्यात की लोकाकाश के प्रदेश के प्रमाण असंख्यात। बराबर। मैं एक सरल सा प्रश्न आपसे पूछना चाहता हूँ, थोड़ा जानना भी चाहता हूँ, आपको थोड़ा लॉजिकली उत्तर देने की कोशिश करनी है कि भैया आलू में तो इतने सारे जीव हैं, कितने जीव हैं आलू में, अपन कितना बोलते हैं आलू, एक तो एग्जाम्पल ले रहे हैं, जीवों की संख्या के बारे में बात कर रहे हैं, जीवों की संख्या कितनी है? अपन कहते हैं ना कि एक आलू में अगर पिन लगाया जाए तो उसमें असंख्यात अंडर होते हैं, फिर एक अंडर में कितने बोले असंख्यात पुलवी होती हैं, फिर एक पुलवी में कितने असंख्यात शरीर होते हैं, और एक शरीर में कितने बोले जितने इतने जीव होते हैं कि तीनों काल के सिद्ध सब अंश मात्र प्रमाण। अपने ऐसा भी कहा जाता है ना, एक आलू के जीव अगर भौरे का आकार ले ले तो पूरे लोक में ना समाये। तो जीव तो अनंत अनंत होने चाहिए, पुद्गल से ज्यादा होने चाहिए। तो पुद्गल अनंत अनंत बोला और जीव अनंत बोला, ऐसा क्यों? संख्या तो जीव की ज्यादा लग रही है। हम्म, अब ऐसे कितने आलू होंगे, कितनी वनस्पतियां होंगी, कितने निगोदियां होंगे, तो भी जीव कम है ना पुद्गल ज्यादा है, ऐसा क्यों है? कोई उत्तर है? हाँ, थोड़ा लॉजिक है। यहाँ पे आपने पढ़ा कि जीव अनंत हैं और पुद्गल कितने हैं? जीव से अनंत गुणे अनंत अनंत है। क्यों ऐसा? बोलो, कौन उत्तर देगा? हाँ बोलो।
जीव
और जीव के साथ
जीव तो अनंत है अगर अनंत है तो वो भी शरीर के साथ में है तो पुद्गल के साथ में ही है।
हाँ, वेरी गुड, एग्जैक्टली यही बात मैं थोड़ा जाए।
पर पुद्गल।
सरस सरस, वो सही सही पकड़े हैं। <laughs> देखो बात बहुत क्लियर है कि जीव है ना जीव, अब आपने ये हमने एनालाइज करके बताया कि भाई इतने इतने सारे जीव होते हैं ना, अब उसमें भी आपको ये तो समझना ही पड़ेगा ना कि जितना भी जीव है, जो भी जीव है, अगर वो संसारी है तो अपने साथ औदारिक शरीर लेकर बैठा है, औदारिक शरीर लेकर बैठा है, फिर तेजस शरीर लेकर बैठा है, कार्माण शरीर लेकर बैठा है, यानी कोई भी जीव होगा तो वो जीव अगर ये ये इसमें विग्रह गति में नहीं है तो कम से कम वो तीन शरीर को लेकर तो बैठा ही है। और तीन शरीर कौन कौन से? औदारिक, वैक्रियक सॉरी वैक्रियक नहीं, औदारिक, तेजस और कार्माण। तो उसके परमाणु भी उसके साथ में है। और अगर दुनिया भर की बातें भूल भी जाओ तो कम से कम तीन शरीर, यानी एक के साथ तीन शरीर, और ये तीनों शरीर में असंख्यात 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 पुद्गल परमाणु। इसीलिए एक जीव के साथ में असंख्यात पुद्गल परमाणु होते हैं। तो जितने जीव उतने उतने शरीर, तो हो गई ना पुद्गलों की संख्या अनंत अनंत। फिर अकेला जीव ही के साथ थोड़ी जीव जीव से रहित भी बहुत सारे पुद्गल हैं, तो वहाँ पे भी सब लिया। तो इस अपेक्षा से हालाँकि आलू के जीवों की संख्या बहुत बताई जाती है, लेकिन तो भी पुद्गलिक के शरीरों की या पुद्गल के परमाणुओं की संख्या उससे ज़्यादा ही है, कम नहीं। बराबर समझ में आया? क्लियर है ना? लॉजिक से बात बैठी ना? नहीं तो मुझे भी पहले जब एक बार मैंने पढ़ा था ये प्रश्न मेरे बाल बोध का, मतलब जब मैं इलेवेंथ में था ना तब का मेरा प्रश्न है, क्योंकि उसी समय आलू छुड़ाने के लिए बोला कि इतने सारे जीव, और उसी समय बोले अनंत अनंत, हमने कि भाई पुद्गल तो कितने कम दिखाई दे रहे हैं और जीव की संख्या तो कितनी ज़्यादा है। तो फिर वहाँ बताया कि भाई दिखने का मतलब केवल पुद्गल नहीं होता, पुद्गल और भी हैं और और होंगे तो होंगे। सबसे बड़ी बात जीव के साथ तो पुद्गल है ही ना, और है तो अगर जीव अनंत है तो एक जीव के साथ अनेक अनेक प्रकार के असंख्यात प्रकार के पुद्गल हैं, तो टोटल संख्या उसकी अनंत अनंत हो ही जाती है। बराबर। चलिए, धर्म धर्म आकाश कितने हैं? एक एक हैं, और काल लोक आकाश के प्रमाण असंख्यात है। चलिए आगे का सूत्र देखते हैं। असंख्यात असंख्य प्रदेश जो है उनके प्रदेश कितने कितने बताते हैं। सूत्र देखिएगा, <clears throat> पैड वैड पहन लो सब लोग। <laughs> असंख्येया प्रदेशा, असंख्येया प्रदेशा धर्माधर्मैक जीवान, हाँ धर्माधर्मैक जीवानाम, बोलो बोलो बोलो।
असंख्य
असंख्येया प्रदेशा,
असंख्या प्रदेशा धर्माधर्मिक जीवानाम।
बहुत बढ़िया।
असंख्या प्रदेशा धर्मा धर्मे
असंख्येया, असंख्या नहीं, असंख्येया, असंख्येया प्रदेशा
असंख्या प्रदेशा
असंख्य प्रदेश धर्माधर्मे एक जीवानाम।
धर्माधर्मैक जीवानाम। हाँ देखो, बहुत बढ़िया।
जीवानाम।
धर्माधर्मिक ज्ञान।
हाँ कोई दिक्कत हो तो पूछो, नहीं तो अपन आगे चलते हैं।
असंख्या प्रदेशा धर्मा
असंख्या नहीं, असंख्येय, असंख्य, अनकाउंटेबल।
असंख्य।
हाँ असंख्य, बहुत बढ़िया। देखते हैं। तो धर्म धर्म, अधर्म और एक जीव के, धर्म, अधर्म और एक जीव के प्रदेश कितने हैं? बोले धर्म, अधर्म और एक जीव के प्रदेश हैं असंख्यात प्रदेश। धर्म के प्रदेश, प्रदेश मतलब क्या? प्रदेश मतलब उस जीव के रहने का स्थान, उस पदार्थ के या उस द्रव्य के रहने का स्थान, कितना एरिया वो कैप्चर करता है उसको हम प्रदेश से काउंट करते हैं, बराबर ना। तो <clears throat> तीन द्रव्य ऐसे हैं जो असंख्यात प्रदेशी हैं, बराबर। धर्म एक द्रव्य है लेकिन असंख्यात लोकाकाश प्रमाण असंख्यात है, बराबर। अधर्म एक द्रव्य है, वो भी असंख्यात लोकाकाश प्रमाण असंख्यात प्रदेश है। जीव भी, जीव अनंत हैं लेकिन उसके प्रदेशों की संख्या भी लोकाकाश प्रमाण असंख्यात है। कोई मुझे बताएगा ये, ये बात समझ में क्या कह रहा हूं? जीव अनंत हैं लेकिन उनके प्रदेशों की संख्या कितनी है? लोकाकाश प्रमाण असंख्यात। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हम अभी भी असंख्यात प्रदेशों में ही है। चींटी भी असंख्यात प्रदेशों में है, हाथी भी असंख्यात प्रदेशों में है, वेल मछली भी असंख्यात प्रदेशों में है और महामत्स्य भी असंख्यात प्रदेशों में है। सारे के सारे जीव असंख्यात असंख्यात प्रदेशों में हैं, बराबर। अब दो प्रश्न आते हैं कि अगर सब असंख्यात प्रदेशों में हैं तो अलग-अलग क्यों हैं? एक ही प्रश्न आता है ना, आता है कि नहीं आता? कि कोई कोई बेल मछली के जितना बड़ा है वो भी असंख्यात प्रदेशी आत्मा है, और कीड़ी के शरीर में है वो भी असंख्यात प्रदेशी आत्मा है। तो जब असंख्यात प्रदेशी ही आत्मा है तो आकार अलग-अलग क्यों है? एक प्रश्न, बराबर समझ में आया? तो फिर जीव को अगर असंख्यात है तो फिर कौन सा असंख्यात प्रदेश लेना? मतलब उंगली में असंख्यात प्रदेश भी है, घर में भी असंख्यात प्रदेश है, अहमदाबाद में भी असंख्यात प्रदेश हैं, भारत में भी असंख्यात प्रदेश हैं, दुनिया में भी असंख्यात प्रदेश हैं, तो कौन से असंख्यात प्रदेश को लेना? दो प्रश्न हो गए। कौन कौन से दो प्रश्न? पहले नंबर का प्रश्न कौन सा बोला कि सबके असंख्यात प्रदेश हैं तो सब में ये जो विस्तार है, कोई छोटा है, वो कैसे हो रहा है, एक बात। और दूसरे नंबर की बात, कितने असंख्यात संकोच विस्तार तो इसका वो हुआ, लेकिन कुछ इसका प्रमाण तो होगा इस आत्मा का कि कितने असंख्यात प्रदेश लेना, कौन से असंख्यात प्रदेश लेना। चलिए दोनों प्रश्नों में से पहले प्रश्न का उत्तर कौन देगा? पहला प्रश्न कौन सा था?
शरीर प्रमाण।
हाँ, कौन सा पहला प्रश्न कौन सा था?
लोकाकाश प्रमाण।
ये दूसरे प्रश्न का उत्तर है।
નથી તમે.
हाँ दूसरे प्रश्न का उत्तर आया अंकल की तरफ़ से, सुरेश भाई की तरफ़ से, कि ये आत्मा के जो प्रदेश हैं, वो भी धर्म, अधर्म और की भांति लोकाकाश प्रमाण असंख्यात है।
हम्म।
कितने प्रमाण? लोकाकाश प्रमाण असंख्यात।
લોકાકાર.
तो प्रश्न ये होता है कि लोकाकाश प्रमाण असंख्यात प्रदेशी आत्मा कीड़ी के शरीर में कैसे जाता है?
संकोच विस्तार शक्ति है।
हाँ ये ये थोड़ा समझ, हालाँकि इसका सूत्र आगे आएगा। ये दो बातें मुझे जानना, बताना ज़रूरी है कि आत्मा में प्रदेशों की संख्या तो असंख्यात है, बराबर ना? लेकिन असंख्यात प्रदेशी होने पर भी वो संकोच विस्तार की शक्ति वाला है। मतलब उनके प्रदेशों में फ्लेक्सिबिलिटी होती है, तो वो सीमित हो जाते हैं तो कीड़ी के शरीर में आते हैं और फैलते हैं फैलते हैं। एक एक और प्रश्न पूछ लेता हूँ, ये जो आपने लोक प्रमाण संख्यात बोला था, ये अवस्था आत्मा की कब व्यक्त होती है? हैं? कब होती है?
समुद्घात કરે ત્યારે.
कई कई समुद्घात?
विग्रह नहीं।
ना ना विग्रह गति में नहीं होती।
नहीं। विग्रह नहीं।
समुद्घात कौन सा समुद्घात?
केवली समुद्घात। केवली समुद्घात।
કેવલી.
केवली ना, केवली समुद्घातની ચાર દશાઓ હોય છે.
કેવલી સમુદ્ઘાત.
દંડ, કપાટ, પ્રતર और લોકપૂરણ.
हाँ। हाँ।
लोकपूरण दशा, समझो। केवली समुद्घात एक एंगल से सही उत्तर है कि जब यह आत्मा अपने आत्म प्रदेशों को फैलाता है केवल निर्वाण के पहले, बराबर ना, तो उस समय उसके आत्मा के प्रदेश समुद्घात के रूप में बाहर निकलते हैं, बराबर।
लोकपुराण। लोकपुराण।
लेकिन वो पूरे लोक में फिक्स कब होते हैं? तो बोले पहले नंबर की दशा होती है केवली समुद्घात में दंड की अवस्था, ऐसे दंडाकार रूप में, उसमें बैलेंस नहीं होते तो फिर कपाट की भांति होती है, बराबर, दरवाजे की भांति। प्रतर में फिर उसकी चौड़ाई के रूप में व्यक्त होते हैं, और फिर जाके ये दशा पूरी होने का चौथी दशा आती है लोक पूरण, कि वो सारे आत्मा के प्रदेश पूरे लोक के एक एक प्रदेश में फैल जाते हैं। वो ऐसी दशा होती है जिसमें आकाश में संकोच भी नहीं है, बराबर, उसके सारे प्रदेशों का आ, सीधा सीधा विस्तार है। तो सीधा सीधा विस्तार बिना संकुचित हुए अगर कभी होगा तो कितना होगा? बोले लोक प्रमाण। जैसे समझे ना कि टाइल्स हो ना, टाइल्स की पेटी, टाइल्स की पेटी हो ना, आप उसको एक के नीचे एक के ऊपर बढ़ दो तो एक डिब्बे में आ जाते पूरे के पूरे, लेकिन वो संकुचित होकर उसमें आया। अगर आप उन्हें एक एक करके जमाओगे व्यवस्थित तो कितनी जगह घेरेंगे? बोले तब जितनी जगह घेरे वो उसका एक्चुअल विस्तार।
तो वैसे ही आत्मा के प्रदेशों का भी एक एक्चुअल विस्तार है और वह विस्तार है लोकाकाश प्रमाण। कितना? लोकाकाश प्रमाण। वो बात यहाँ बता रहे हैं, ठीक है ना? तो तीन द्रव्य ऐसे हो गए, धर्म द्रव्य लोकाकाश प्रमाण है, अधर्म द्रव्य लोकाकाश प्रमाण है <clears throat> और एक जीव के एक्चुअल असंख्यात प्रदेश हैं, वो भी लोकाकाश प्रमाण है, मूलभूत रूप से स्वभाव से, जो कि लोग पूर्ण समुद्घात में व्यक्त होते हैं। बाकी समय तो जो शरीर है, उसके आकार में संकोच विस्तार शक्ति के कारण व्यक्त हो जाते हैं। देखो, यहाँ कौन से संख्यात का ग्रहण करना? मतलब अजघन्य मतलब सर्वजघन्य नहीं, और अनुत्कृष्ट की सबसे उत्कृष्ट नहीं, यानी मध्यम लेना, बराबर कहने का मतलब ये। अब देखो जरा और अपन विचार कर लेते हैं। ये सभी लोक प्रमाण असंख्यात प्रदेशी हैं। कौन कौन? धर्म धर्म आकाश जीव को तो समझा, और साथ ही साथ लोकाकाश, वो तो स्वयं है। एक लीटर बराबर अगर एक है तो एक लीटर तो हो गई होगा ना, है? समझे कि नहीं समझे? जैसे वो एक होता है ना, एक वैदिक कल मेरे से एक प्रश्न पूछ रही थी कि बबीता की मम्मी की पाँच बेटियाँ, एक सुनीता, एक कविता, एक अनीता, एक ललिता, पांचवी का नाम बताओ कौन सा? चौंक गए मैं चार के नाम में पांचवा कैसे? अरे बाप आपको पता नहीं है, बबीता की मम्मी तो पांचवा तो बबीता ही हुई ना। <laughs> समझे कि नहीं समझे? अब ये ये बात कहाँ से आई? बोले ये बात यहाँ से निकलती। देखो है ना कि जब अपन कह रहे हैं सब लोकाकाश प्रमाण है, लोकाकाश प्रमाण है, बराबर धर्म लोकाकाश प्रमाण है, अधर्म लोकाकाश प्रमाण है, जीव के प्रदेश लोकाकाश प्रमाण है, तो एक एक तो बबीता की मम्मी तो लोकाकाश ही निकली ना फिर। <laughs> समझे कि नहीं समझे? ख्याल में आया कि नहीं आया? तो ये ये चीज यहाँ पे विचारना कि जीव, धर्म, अधर्म और लोकाकाश, चार ऐसी हैं चीजें जो लोकाकाश प्रमाण है। अब इसमें लोकाकाश तो आ ही गया क्योंकि उसके बराबर है, तो जीव, धर्म और अधर्म ये तीन और आ गए। समझ लेना, लोकाकाश लोकाकाश के प्रमाण है, यानी असंख्यात प्रदेशी है। अलोकाकाश तो अनंत प्रदेशी है, अनंत प्रदेशी, उसका अपन चर्चा बाद में करेंगे। ये सभी प्रदेश अपेक्षा समान हैं, बराबर, लेकिन अंतर क्या है? अंतर ये है कि जीव को छोड़कर धर्म, अधर्म और लोकाकाश ये कभी संकोच और विस्तार से सहित नहीं होते, बराबर। ये संकोच विस्तार से सहित नहीं होते, ये ये अपने अपने में ही उतने रहते हैं। और जीव का क्या होता है? संकोच विस्तार अपना होता है, इसीलिए ये अलग है। एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूं जो आपको विचारनी, इन चार के अलावा भी एक और चीज है जो हमेशा लोकाकाश प्रमाण रहती है। कोई बताएगा तो मुझे बड़ा आनंद आएगा। ग्यारह रुपए का पार्सल, इक्यावन रुपए का पार्सल उसके घर पहुंचा दिया जाएगा। बोलो। <laughs> ये, ये ये इन तीन चार चीज़ों के अलावा भी एक चीज़ है जो लोक आकाश प्रमाण है, हमेशा रहती है।
कालाणु।
है?
द्रव्य
कालाणु तो एक प्रदेश, कालाणु तो एक प्रदेश,
कालाणु। एक
द्रव्य
एक कालाणु तो एक प्रदेश ही है ना। असंख्यात कालाणु की बात नहीं, एक कोई चीज़ है ऐसी जो हमेशा वैसी की वैसी रहती है।
बस।
चलो थोड़ी सी हिंट कर देता हूँ, पुद्गल में है वो।
पुद्गल का स्कंध।
कौन सा स्कंद? उसका एक सुंदर नाम है। आ, आ, आधा उत्तर दे दिया बहन ने, साढ़े पच्चीस रुपए पहुँचा देंगे। <laughs> है? बोलो। महास्कंद। कौन सा स्कंद? महास्कंद। महास्कंद का नाम सुना होगा ना? जैसा मोबाइल तो महास्कंद से ही चला रहे हो, वैज्ञानिक भले ही बोल रहे हैं कि सैटेलाइट से चला रहा हो ना, इससे चला रहा हो ना, उससे चला रहा हो, लेकिन एक्चुअल इसका कारण महास्कंद है कि एक पदार्थ दूसरे पदार्थ से जुड़ा हुआ है, वो अमूर्तिक महास्कंद है जो पूरे लोक में व्याप्त है।
हम्म।
अमूर्तिक इन द सेंस पहला नहीं, पुद्गल के तो मूर्तिक तो है ही नहीं, नहीं दिखने रूप वो महास्कंद है, पूरे लोक में सर्वत्र वो व्याप्त है। जैसे कार्माण वर्गणाएँ व्याप्त हैं, वैसे महास्कंद भी सर्वत्र व्याप्त है। इसके कारण ही एक द्रव्य दूसरे द्रव्य से किसी ना किसी रूप में कनेक्टेड रहता है। ये अद्भुत व्याख्या है। सैटेलाइट के थ्रू रेज पहुंचाई जाती हैं, वो आती किससे, जाती कैसे, माध्यम क्या है उनमें? कोई कोई तो माध्यम होना चाहिए ना। अब ये वैज्ञानिक किसी अलग अलग बोलते हैं, लेकिन उसका आधार क्या है, उसका आधार क्या है? तो ऐसे करते करते अगर आप सबके आधार खोजने जाओगे तो उत्तर नहीं मिलेगा। तो वहाँ पे हमें जैन धर्म बोध देता है कि सारे लोक में एक चीज है जो पौद्गलिक रूप में भी है, जो सर्वत्र व्याप्त है, वो क्या है? महास्कंद है। वो भी असंख्यात प्रदेशी लोकाकाश के बराबर हमेशा था, है और रहेगा। वो चीज है। कोई प्रश्न इस बारे में? हम्म,
महास्कंद के भी प्रदेश लोकाकाश जितने ही होते हैं।
हाँ, यही तो, इसीलिए तो उसको उस कैटेगरी में रख रहे हैं ना, इसीलिए तो उसको यहाँ पे याद किया, बना बिना मतलब के थोड़ी याद करते हैं हम उसे। <laughs> है वो बबीता की चौथी बहन है। <laughs> समझ आया कि नहीं आया कि जो लोकाकाश प्रमाण जो गिनती अपन कर रहे हैं, बबीता की चौथी बहन समझ गए ना, लोकाकाश की तीन तो ये हो गए और ये पांचवी नंबर की वो, ठीक है ना।
तो ये ये सब चीजें यहाँ पर थोड़ा विचारना, मैं अभी बहुत विस्तार नहीं कर रहा, लेकिन ये अद्भुत देन है महास्कंद की। और इसका बेनिफिट ये है कि हम किसी ना किसी रूप से सबसे जुड़े हुए ही हैं, सबसे जुड़े हुए हैं, इसीलिए हमारी प्रसन्नता का भी अन्य पर प्रभाव पड़ता है, हमारे दुखों का भी अन्य पर प्रभाव पड़ता है, बराबर हमारे कार्यों का भी अन्य पर प्रभाव पड़ता है, और वो वापस हमें मिलता है। और इसीलिए अगर आपको सुखी रहना है तो अन्य को सुखी रखो, और आपको दुखी रहना हो तो अन्य को दुखी रखो, क्योंकि जो आप देते हो वही आपके वातावरण में आपको वापस मिलता है। इस बात की सिद्धि भी उस पौद्गलिक सिद्धांत से होती है, ठीक है ना, बराबर ना। चलिए अपन इसको थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। अब बात करते हैं आकाश की। आकाश के कितने प्रदेश होते हैं वो बताते हैं अगले सूत्र में। आकाशस्यानंताः, बोलिए आकाशस्यानंताः। हम्म आ, हाँ,
आकाशस्यानन्ताः।
आकाशस्यानन्ता
आकाश के, आकाशस्य मतलब आकाश के, अनंताः अनंत हैं। क्या है? प्रदेशों की चर्चा चल रही ना भैया, पहले प्रदेश पढ़कर आए ना, प्रदेश है ना प्रदेश, तो ये सब सूत्रों में ध्यान रखा जाता है।
देश।
ये पुराना जो है ना वो आगे टैली होता है, कैरी फॉरवर्ड होता जाता है, इसे बोलते हैं अनुवृत्ति, बराबर। तो अनुवृत्ति से इसका प्रदेश ग्रहण कर लेना, बराबर। अब क्या कहते हैं, दो और सूत्र अच्छे आते हैं, ये भी प्रदेशों के सहारे में ही चर्चा है। संख्येया संख्येयाश पुद्गलानाम, बोलो
संख्येया संख्येयानां
संख्येया संख्याश्च पुद्गलानां।
संख्येया संख्या पुद्गलानां
पुद्गलानाम, संख्येया संख्येयाश पुद्गलानाम, हम्म बराबर।
संख्येया संख्या
संख्येया असंख्या च पुद्गलानां।
पुद्गलानां।
अब देखो इसमें क्या शब्द लिया, पुद्गलानाम मतलब पुद्गलों के कितने प्रदेश हैं, बोले संख्य मतलब काउंटेबल, यानी दो तीन चार दस पचास सौ हजार दो हजार ऐसे भी हैं। असंख्य मतलब असंख्य भी होते हैं। और चा शब्द है ना, चा, उस चा से अनु अनंत की अनुवृत्ति निकलती है। अनंत, अनंत की अनुवृत्ति मतलब पहले अपन ने आकाश के सूत्र में पढ़े ना, आकाश के अनंत प्रदेश हैं, तो आचार्य ऐसे कहते हैं देखो संख्य भी हैं, संख्यात प्रदेश भी हैं, असंख्यात प्रदेश भी हैं, और चा मतलब चा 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 कौन है, बोले चा अनंत प्रदेशी हैं। तो पुद्गल तीनों प्रकार का होता है। एग्जाम्पल के रूप में अपन अगर देखें तो ये जो अपने मोबाइल है, कपड़ा है, ये सब संख्यात प्रदेशी पुद्गल का समूह है। महास्कंद बोला वो असंख्यात प्रदेशी है, लेकिन अनेक अनेक पुद्गल ऐसे हैं जो हैं तो कम एरिया में, लेकिन उनके प्रदेशों में जैसे जीव में संकुचित शक्ति होती है ना, ऐसे पुद्गलों में भी संकुचित शक्ति होती है, ध्यान रखना। संकोच विस्तार शक्ति जीव का भी गुण है और पुद्गल का भी गुण है।
आ रही की बात नहीं आ रही ख्याल में? ये संकोच विस्तार शक्ति तो ही है कि जो शास्त्र पहले आ, क्या कहते हैं इतनी बड़ी लाइब्रेरी में बनते थे वो आज सारे शास्त्र संकुचित होकर आप एक बत्तीस जीबी का मोबाइल ले लो उसका कार्ड ले लो इतना सा कार्ड उस कार्ड में आ जाते हैं। आ जाते कि नहीं आ जाते? तो ये कैसे हुए? ये सब कैसे हो गए बताओ। कभी आपको आश्चर्य नहीं लगता इन चीज़ों का? हम तो मैं तो सच बता रहा हूँ रोज देखता हूँ तो भी आश्चर्य लगता है। खुद खुद अनुभव करते हैं तो भी आश्चर्य लगता है कैसे ये सब चीज़ें सिमट कर एकदम बास में आ गई, इतने से कार्ड में आ गई। बताओ, मोबाइल भी बड़ा हो, मोबाइल में तो दिख रहा है, एक्चुअल में तो कहाँ पर है वो? कार्ड में कितना सा कार्ड, बत्तीस जीबी का कार्ड हो, सोलह जीबी का कार्ड हो, दो सौ अट्ठावन जीबी का कार्ड हो, इतना बड़ा बड़ा कार्ड तो भी उतनी जगह घिरता है वो, है? बोलो, एक जीबी का कार्ड आता तो भी उतनी जगह का था, और हज़ार जीबी का आ रहा है, टेराबाइट का कार्ड आ रहा है, वो भी उतनी जगह का है। आश्चर्यकारी नहीं लगता? कैसे हो रहा है ये सब? कि संकुचित होने की सामर्थ्य है, संकुचित होने की सामर्थ्य उसके अंदर में है, विस्तृत होने की भी सामर्थ्य उसके अंदर में है। तो कुछ प्रदेश ऐसे होते हैं कि जो संकोच के रूप में तो रहते हैं भले ही आ, कम प्रदेशों में, लेकिन अगर उनका विस्तार किया जाए तो अनंत प्रदेश तक फैल सकते हैं, ऐसी उनमें सामर्थ्य होती है। तो इस एंगल से पुद्गलों में भी असंख्यात प्रदेशी पुद्गल होते हैं, ठीक है ना? डन, समझ में आया? तीन टाइप के पुद्गल हो गए, कौन कौन से? एक तो संख्यात प्रदेशी बराबर, असंख्यात प्रदेशी और अनंत प्रदेशी, तीनों प्रकार के पुद्गल होते हैं। अब ग्यारह नंबर का प्रश्न आता है, नाड़ो हो, बोलो, नाड़ो हो,
नाणो
नाणो
नाड़ो हो,
नाणो।
नाणो।
हाँ नाड़ो हो, अणु नहीं होता है ना। <laughs> देखो अगर अनुवृत्ति नहीं लगाओ, अनुवृत्ति नहीं लगाओ तो कितनी बड़ी समस्या हो जाए। अनुवृत्ति समझ गए ना, थोड़ी देर पहले मैंने अनुवृत्ति बोली थी। अनुवृत्ति मतलब पुराना, पूर्व पुराना संबंध, बराबर, जूनी उधारी। तो अपने सूत्रों में हमेशा हिसाब किताब क्लियर नहीं होता। अपने सूत्रों में, तत्वार्थ सूत्र के सूत्रों में उधारी।